अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यूके की अहम खबर को लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। तो बढ़ते हैं अपडेट की जानिब। इंग्लैंड इमिग्रेशन में चंद तब्दीलियाँ की गई हैं, जैसा कि जिन लोगों ने इंग्लैंड का वीज़ा अप्लाई किया हुआ है या फिर जो अप्लाई कर चुके हैं, तो उनके लिए अहम अपडेट और नई ऑफ़र जारी हुई है। क्योंकि अगर देखा जाए तो इंग्लैंड ने इस कोरोना वबा की वजह से तीन किस्म की कैटेगरी लिस्ट में ममालिक को तकसीम किया है, जो कि ग्रीन, अंबर और रेड हैं। तो इस न्यूज़ की तफसीलात के मुताबिक अगर आप ग्रीन या फिर अंबर लिस्ट ममालिक से आप वीज़ा अप्लाई करते हो तो फिर इंग्लैंड के कानून के मुताबिक आप वीज़ा अप्लाई कर सकते हो, लेकिन जो ममालिक रेड लिस्ट में हैं और अगर उन्होंने वीज़ा अप्लाई किया हुआ है और वो अभी वेट कर रही हैं तो उनको मैं वाज़ेह करती चलूँ कि अभी फ़िलहाल के लिए इंग्लैंड ने उन रेड लिस्ट ममालिक को होल्ड पे रखा हुआ है और जब पाबंदियाँ ख़त्म हो जाएंगी तो फिर आपका फ़ैसला लिया जाएगा, जिसके बाद आप वहाँ पे विज़िट कर सकेंगे। और मज़ीद इसके अलावा इस वबा के बाइस यानी कि लॉकडाउन में अगर आप सफ़र करते हैं और वीज़ा सेंटर नहीं जा पाते तो ऐसी सूरत में इंग्लैंड की तरफ से इकतीस दिसंबर 2021 तक अच्छी ऑफ़र ये दी है और इस ऑफ़र के तहत आप अपने हमसाए मुल्क में जाके बायोमेट्रिक करवा लेते हैं और ये याद रहे कि वो मुल्क इंग्लैंड की रेड लिस्ट में शामिल ना हो, यानी कि वो मुल्क ग्रीन या फिर अंबर लिस्ट में हो, तो फिर ऐसी सूरत में आप वीज़े से मुतल्लिक जो प्रोसेस है तो वो शुरू हो जाएगा। और मज़ीद अगर आप अर्जेंट बायोमेट्रिक कराना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मज़ीद तफसीलात उनको देनी पड़ेंगी, तो वो आपकी इस प्रोसेस में मदद करेंगे और इसके लिए आपको इज़ाफ़ी चार्जेस भी अदा करने पड़ेंगे। ये थी अहम तरीन अपडेट जो आप लोगों के साथ शेयर की गई है। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होगी। इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त, मैं मिलती हूँ फिर आप सबसे किसी लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you, खुदा हाफिज़।